Hello friends, my name is Dharmendra Verma और आप देख रहे हैं Verma Technical Learning. आज का हमारा टॉपिक है पटवारी प्रशिक्षण चयन प्रक्रिया। आज हम इस वीडियो में जानने वाले हैं कि कौन से ज़िले में कितना पद है। तो आइए देखते हैं दोस्तों किस ज़िले में कितना पद है। बलौदा बाजार में भाटापारा में कितना है? पंद्रह। गरियाबंद में कितना है दोस्तों? दस है। धमतरी में कितना है? दस है। महासमुंद में दस पद है। दुर्ग जिले में कितना है? इसमें भी दस पद है। बालोद जिले में इसमें भी दस है। बेमेतरा इसमें भी दस है। राजनांदगांव इसमें पंद्रह पोस्ट है। कबीरधाम इसमें कितना है? दस पोस्ट है। बस्तर, बस्तर में कितना है? बारह पद है। कांकेर में अट्ठारह पद है दोस्तों। नारायणपुर में तीन पद है। सुकमा में आठ है। बीजापुर में दस है। पेंड्रा में कितना है दोस्तों? पाँच पद है। मुंगेली में कितना है? पाँच पद है। कोरबा में है अट्ठारह पद। रायगढ़ में है दोस्तों तीस पद, जो कि सबसे ज़्यादा है। नेक्स्ट है जांजगीर चांपा, इसमें भी अट्ठारह पोस्ट है। सरगुजा में है दस पद और सूरजपुर में है इसमें भी दस है और बलरामपुर में है इसमें बारह है और जशपुर में है बीस पद और कोरिया में है बीस पद। तो टोटल पटवारी के कितने पद है दोस्तों? तीन सौ एक पद। अब देख लेते हैं दोस्तों इसका पूरा डिटेल्स। पटवारी पद हेतु प्रशिक्षण के लिए पहला हमारा पॉइंट है किसी, किसी मान्यता प्राप्त मंडल से दसवीं प्लस टू प्रणाली के हायर सेकेंडरी परीक्षा उत्तीर्ण होने चाहिए। और दूसरा है शासकीय, अर्ध शासकीय या फिर किसी मान्यता प्राप्त संस्था से कंप्यूटर अर्हता होना चाहिए। और तीसरा है किसी सामान्यतः प्राप्त संस्था से प्रोग्रामिंग एवं न्यूनतम एक वर्षीय डिप्लोमा प्रमाण पत्र तथा डेटा एंट्री की पाँच हज़ार की डिस्प्रेशन प्रति घंटे की स्पीड होनी चाहिए। कंप्यूटर अर्हता हेतु छत्तीसगढ़ शासन, छत्तीसगढ़ प्रशासन विभाग द्वारा मान्य किए जाने वाले प्रमाण पत्रों को ही स्वीकार किया जाएगा, परंतु अनुसूचित क्षेत्र के सफल स्थानीय निवासी अभ्यर्थी जो पटवारी पद पर प्रशिक्षण हेतु चयनित होंगे उनके उक्त कंप्यूटर संबंधी प्रमाण पत्र प्रस्तुत करने के लिए एक वर्ष की छूट होगी। नेक्स्ट है वेतनमान के बारे में बात कर लेते हैं। वेतन मैट्रिक्स लेवल छः का वेतनमान तथा इसका अतिरिक्त शासन द्वारा स्वीकृत अन्य भत्ते जो कि प्रतियोगिता परीक्षा चयन उपरांत एक वर्ष का विभागीय कार्यों का प्रशिक्षण एवं उसके पश्चात ली जाने वाली विभागीय परीक्षा सफलतापूर्वक उत्तीर्ण उत्तीर्ण करने पश्चात पटवारी के पद पर नियुक्त किए जाने पर पर ही देय होगा। सेवन हमारा पॉइंट है आयु सीमा। दिनांक एक एक दो हज़ार अट्ठारह को अट्ठारह वर्ष से कम तथा 40 वर्ष से अधिक नहीं होने चाहिए। छत्तीसगढ़ प्रशासन सामान्य प्रशासन विभाग रायपुर द्वारा समय समय पर जारी परिपत्रानुसार अभ्यर्थियों को आयु सीमा में छूट की पात्रता होगी, किंतु किसी भी संस्था में अधिकतम आयु 45 वर्ष से अधिक नहीं होगी। आठवां हमारा पॉइंट है दोस्तों, निर्देश तथा शर्तें। आवेदक को सक्षम अधिकारी द्वारा जारी छत्तीसगढ़ के स्थानीय निवासी प्रमाण पत्र में उल्लेखित जिले का स्थानीय निवास होना मान्य किया जाएगा। सेकंड है, रिक्त पदों की संख्या में आवश्यकता अनुसार कमी या वृद्धि करने का अधिकार नियोक्ता का होगा। थर्ड हमारा पॉइंट है, आवेदक द्वारा अपने आवेदन पत्र में उल्लेखित वितरण यम दिनांक, जन्म दिनांक के लिए हाई स्कूल दसवीं की अंक सूची प्रमाण पत्र, हायर सेकेंडरी स्कूल की अनुसूची जाति प्रमाण पत्र, निवासी प्रमाण पत्र, कंप्यूटर अहमता का प्रमाण पत्र आदि की मूल प्रति एवं स्व प्रमाणित छाया प्रतियाँ प्रशिक्षण के लिए चयन उपरांत सत्यापन के समय प्रस्तुत किया जाना आवश्यक है। फोर्थ पॉइंट क्या कहता है, ऑनलाइन दर्ज किए गए विवरण को पूरी तरह से जांच कर लेवे। एक बार आवेदन कर जाने के बाद परीक्षा के पूर्व या फिर परीक्षा परिणाम के बाद त्रुटि सुधार के लिए किया जा किया गया कोई भी आवेदन स्वीकार नहीं किया जाएगा। आवेदन पत्र भरने से पहले आवश्यक दिशा निर्देश को अत्यंत सावधानी से पढ़े तथा सैंपल फॉर्म नमूने आवेदन पत्र का अवलोकन करें। असत्य जानकारी प्रस्तुत करने पर अभ्यर्थी और चयन किसी भी स्तर पर निरस्त कर वैधानिक कार्रवाई की जाएगी। नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों, किसी भी अभ्यर्थी जिसमें विवाह के लिए नियत की गई है नियुक्त आयु से पूर्व विवाह कर लिया हो, नियुक्त के लिए पात्र नहीं होगा। नेक्स्ट है, छत्तीसगढ़ लोक सेवा महिला के लिए नियुक्त के लिए विशेष उपलब्ध नियम उन्नीस सौ सत्तानवे के अनुसार विज्ञापन दो पदों में तीस प्रतिशत पर महिलाओं महिला अभ्यर्थियों के लिए आरक्षित रख रखे जाएंगे। नेक्स्ट है, चयनित अभ्यर्थियों को जिला चिकित्सा के चिकित्सा बोर्ड के स्वास्थ्य फिटनेस प्रमाण पत्र प्रस्तुत करने के पश्चात ही सेवा में लिया जाएगा।
नेक्स्ट है, समान अंक प्राप्त करने की स्थिति में अभ्यर्थियों की जन्म तिथि को आधार मानकर वरीयता निर्धारित की जाएगी। जिला अभ्यर्थी की उम्र अधिक होगी उसको वरीयता प्रदान की जाएगी। नेक्स्ट है, लिखित परीक्षा के लिए अभ्यर्थियों को स्वयं के व्यय पर परीक्षार्थी केंद्र तक जाना होगा। इसके लिए पृथक से कोई यात्रा व्यय नहीं दिया जाएगा। टेन पॉइंट होगा, यह चयन पूर्वतः अभ्यर्थ अस्थायी है, अतएव चयन की निर्धारित शर्तें का पालन नहीं होने पर किसी भी समय सेवा समाप्ति की जा सकेगी। प्रतियोगिता परीक्षा में चयनित अभ्यर्थियों द्वारा सफलतापूर्वक प्रशिक्षण पूर्ण करने एवं विभागीय परीक्षा उत्तीर्ण करने उपरांत उसकी नियुक्ति तीन वर्षों की परीक्षा अवधि पर की जाएगी। नेक्स्ट है, चयन हेतु अभ्यर्थी की पात्रता अपात्रता के संबंध में अंतिम निर्णय लेने का अधिकार राज्य शासन का होगा और कर्मचारियों की पदस्थापना तत्सम उपलब्ध पदों के आधार पर ही की जाएगी। पदस्थापना के संबंध में किसी प्रकार का अभ्यावेदन स्वीकार्य स्वीकार्य नहीं होगा। बारहवां हमारा पॉइंट है, विज्ञापन की कंडिका छह पद के लिए पुनरीक्षण वेतनमान दर्शाया गया है तथा निर्धारित वेतनमान में शासन द्वारा समय समय पर प्रसारित आदेशों के द्वारा महंगाई भत्ते एवं अन्य भत्ते देय होगा, जो कि प्रतियोगिता परीक्षा में चयन उपरांत एक वर्ष का विभागीय कर कार्यों का प्रशिक्षण एवं उसके पश्चात ली जाने वाली विभागीय परीक्षा सफलतापूर्वक उत्तीर्ण करने पश्चात पटवारी के पद पर नियुक्त किए जाने पर देय होगा। तेरह पॉइंट क्या कहता है, शासकीय सेवा में नियुक्त के लिए सामान्य प्रशासन विभाग द्वारा जारी सभी निर्देश निर्देशों एवं छत्तीसगढ़ भू अभिलेख तृतीय श्रेणी अजार पत्रिका कार्यपालिका एवं तकनीकी सेवा भर्ती नियम 2014 में पटवारी पद पर चयनित हेतु उल्लेखित शर्तों की पूर्ति की जाने पर ही नियुक्त की पात्रता होगी। नाइन हमारा पॉइंट था परीक्षा पद्धति। इस परीक्षा में संबंधित पाठ्यक्रमों पर आधारित 150 अंकों के कुल 150 वस्तुनिष्ठ प्रश्न पूछे जाएंगे। मूल्यांकन पद्धति, प्रत्येक प्रश्न के चार संभावित उत्तर दिए गए होंगे, उसमें से एक उत्तर सही तथा तीन उत्तर गलत होंगे। प्रत्येक प्रश्न का सही उत्तर अंकित करने पर एक अंक गलत एवं एक एवं गलत उत्तर अथवा एक से अधिक उत्तर अंकित करने पर माइनस अंक का प्रावधान होगा। एक गलत उत्तर पर एक चार बटे अंक काटे जाएंगे। परीक्षा द्वारा जिन प्रश्नों के उत्तर अंकित नहीं किए जाएंगे उनके लिए शून्य अंक प्राप्त किए जाएंगे। ग्यारहवा हमारा पॉइंट है दोस्तों चयन प्रक्रिया। छत्तीसगढ़ व्यावसायिक परीक्षा मंडल रायपुर द्वारा लिखित परीक्षा के प्राप्तांकों के आधार पर विद्यार्थियों को जिलेवार मेरिट सूची तैयार की जाएगी। प्रत्येक जिला की संयुक्त प्रवृत्ति सूची वर्गवार OBC, SC, ST, female ex serviceman प्रवीण सूची विभाग को सौंपा जाएगी, जिसके आधार पर दस्तावेज के सत्यापन पश्चात प्राप्त पाने पाए जाने पर नियोक्ता द्वारा नियमानुसार चयन की कार्यवाही की जाएगी। I hope दोस्तों जानकारी आपको अच्छा लगा हो तो एक लाइक कर देना और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you for watching my video.